आप लोग ये कल्पना कर सकते हैं कि अमित शाह कभी अपने चुनावी रैली में जनता से ये अपील करें कि आप लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट ना देकर तृणमूल कांग्रेस को वोट देके चुनाव जिता दीजिए। नहीं ना, लेकिन Atal Bihari Vajpayee ने एक दफा ऐसा ही किया था। अपनी चुनावी रैली में जनता से अपील की थी कि आप लोग Atal Bihari Vajpayee यानी कि मुझे कतई वोट ना दीजिएगा, मुझे चुनाव हरवा दीजिएगा और मेरे विरोधी को चुनाव जितवा दीजिएगा। क्यों कहा था अटल ने ऐसा? किससे कहा था? कब कहा था? और किस नेता के लिए कहा था? कौन था वो नेता जिसको जिताने के लिए अटल अपनी हार तक कबूल करने को तैयार थे? अटल की जिंदगी के एक और रोचक किस्से के साथ हम आपके सामने अपनी खास सीरीज अमर अटल में हाजिर हुए हैं। उम्मीद करता हूं आपने अमर अटल के और वीडियोस को जरूर देखा होगा, जैसे कि क्या हुआ था जब Atal Bihari Vajpayee ने अपनी जिंदगी में महिलाओं पर सबसे गंदा, सबसे घिनौना और असंवेदनशील बयान दिया था। क्या था वो बयान जिसने अटल की भाषण क्षमता को शर्मसार करके रख दिया था? जिंदगी भर अपने भाषण के जरिए शोहरत हासिल करने वाले अटल के उस एक भाषण की कहानी जिसने अटल को चुनाव हरवा दिया था। तो चलते हैं हमारी खास सीरीज अमर अटल के इस खास किस्से पर। ये किस्सा साल उन्नीस सौ सत्तावन का है। तब Atal Bihari Vajpayee अपनी जिंदगी में दूसरी दफा लोकसभा के चुनाव मैदान में थे। पहली दफा साल उन्नीस सौ बावन में बलरामपुर से चुनाव लड़े थे और हार भी गए थे, लेकिन इस दफा परिस्थितियां बदली हुई थीं। जनसंघ पूरी तरह से Atal Bihari Vajpayee पर फोकस था। दीनदयाल उपाध्याय हर कीमत पे चाह रहे थे कि अटल संसद जरूर पहुंचे, क्योंकि इस दफा जनसंघ का प्रतिनिधित्व करने वाली कोई आवाज संसद में नहीं मौजूद थी। जनसंघ को आवाज देने वाला एकमात्र डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का असामयिक निधन हो चुका था और ऐसे में सदन के भीतर जनसंघ की आवाज को और मजबूती देने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक उम्मीद की किरण थी और वो थे Atal Bihari Vajpayee. क्योंकि ये वो दौर था जब जनसंघ के लिए कोई चुनाव लड़ने को भी नहीं तैयार होता था, इसीलिए दीनदयाल उपाध्याय ने नो रिस्क के प्लान के तहत Atal Bihari Vajpayee को तीन लोकसभा सीटों से चुनाव लड़वाया था। पहली बलरामपुर, दूसरा लखनऊ और तीसरी मथुरा। तीन लोकसभा सीटों से Atal Bihari Vajpayee को चुनाव लड़वाया जा रहा था ताकि हर कीमत पर अटल चुनाव जीतकर पहुंचे जरूर सदन। इसी दौरान Atal Bihari Vajpayee बलरामपुर और लखनऊ में चुनाव प्रचार कर रहे थे और इसके बाद मथुरा एक रैली करने आए थे। मथुरा में Atal Bihari Vajpayee के साथी रहे निरंजन अग्रवाल बताते हैं कि जब Atal Bihari Vajpayee की रैली आयोजित कराई गई थी तब मथुरा में जनसंघ समर्थन का माहौल होने के नाते भारी भीड़ जुटी थी और Atal Bihari Vajpayee ने भीड़ को संबोधित करते समय उस रैली में कहा कि आप लोग Atal Bihari Vajpayee यानी कि मेरी चिंता मत करिए, भगवान की दया से जैसा आप लोग मुझे प्यार करते हैं ऐसे ही बलरामपुर वाले भी करते हैं। आप मुझे वोट मत दीजिएगा, राजा महेंद्र प्रताप को जितवा दीजिएगा। राजा महेंद्र प्रताप एक निर्दलीय प्रत्याशी थे जो साल उन्नीस सौ बावन के चुनाव में भी खड़े हुए थे मथुरा से ही, लेकिन हार गए थे। इस दफा फिर निर्दलीय खड़े हुए हैं और Atal Bihari Vajpayee ने इन्हीं राजा महेंद्र प्रताप के लिए कहा था कि आप इन्हें चुनाव जितवा दीजिए। ऐसा क्या खास था राजा महेंद्र प्रताप में? वास्तव में राजा महेंद्र प्रताप एक स्वतंत्रता सेनानी हुआ करते थे। वैसे तो राजा थे, हाथरस के पास एक रियासत थी मुरसान, वहां के, लेकिन जब अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी तब अंग्रेजों ने इन पर दमन चक्र चलाया और फिर उस दमन चक्र से बचने के लिए ये विदेश भागे और विदेश में ही अपनी पूरी जिंदगी काटनी पड़ गई। कोई अमेरिका या नॉर्वे में नहीं रह रहे थे, अफगानिस्तान के बीहड़ों में अपना जीवन गुजारा था, कष्ट में गुजारा था। इसीलिए जब साल 1946 में देश आज़ाद होने की तकरीबन तकरीबन तस्दीक हो चुकी थी तब ये वापस भारत लौटे थे और तब इन्हें जहाज को रिसीव करने के लिए स्वयं सरदार पटेल की पुत्री मणिबेन गई थी और ये वहां से सीधा वर्धा पहुंचे थे जहां महात्मा गांधी रुके हुए थे। महात्मा गांधी के ही साथ इन्होंने काफ़ी लंबा समय गुजारा था। कई लोग कहते हैं ऐसा इसलिए किया था ताकि अंग्रेजों के दमन चक्र से बचे रहें। ऐसे स्वतंत्रता सेनानी राजा महेंद्र प्रताप को चुनाव हारता देख अटल को बहुत पीड़ा हुई थी। जब उन्नीस सौ बावन में भी उन्होंने राजा महेंद्र प्रताप के चुनाव हारने की खबर सुनी थी तो अटल ने बयान दिया था, एक क्रांतिकारी हार गया। ये अटल के भीतर की कवि हृदयता थी, ये अटल के भीतर की भावना थी जो उन्हें राजनीति में सबसे अलग बनाती थी। लेकिन किस्मत का खेल था, अटल एक दफ़ा फिर राजा महेंद्र प्रताप के सामने आके खड़े हो गए थे, इस दफ़ा विरोधी प्रत्याशी के तौर पे। लेकिन अटल जानते थे सिद्धांतों के लिए जीत की बलि देना जरूरी होता है, इसलिए अटल ने अपनी जीत की परवाह न करते हुए राजा महेंद्र प्रताप के समर्थन में वोट मांगे थे। भारतीय राजनीतिक इतिहास में शायद ये पहली और अंतिम घटना थी जब किसी प्रत्याशी ने अपने विरोधी प्रत्याशी के लिए जनता से वोट मांगे थे और जनता ने भी इस अपील को दिल खोल के सुना था। Atal Bihari Vajpayee बलरामपुर से जीत के सदन पहुंचते हैं और 40 फीसदी से ज़्यादा वोट पाके राजा महेंद्र प्रताप कांग्रेस के दिग्गज प्रत्याशी को हरा के मथुरा की सीट से सदन पहुंचते हैं। उम्मीद करता हूं Atal Bihari Vajpayee की ज़िंदगी के इस खास किस्से को सुन के आपको अच्छा लगा होगा, कहानी अच्छी लगी होगी। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी सीरीज अमर अटल से लगातार जुड़े रहिए, क्योंकि अमर अटल में आपको Atal Bihari Vajpayee की ज़िंदगी के वो किस्से सुनने को मिलेंगे जो आपने आज तक कहीं नहीं सुने।